साथियों नमस्कार, मैं Prateek Chaudhary advocate Chaudhari legal associate से आपका स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है उन लोगों के लिए जो अपनी किसी भी ज़मीन का, किसी भी संपत्ति का, किसी प्रॉपर्टी का बैनामा कराना चाहते हैं, जिसको अंग्रेजी में एग्रीमेंट कहते हैं या रजिस्ट्री भी कहते हैं। अपने किसी सगे संबंधी, अपने खास रिश्तेदार के लिए बैनामा कराना चाहते हैं और वो ये सोच रहे हैं कि कितना स्टाम्प लगेगा, क्योंकि आमतौर पर यह देखा जाता है कि जब आप किसी प्रॉपर्टी का स्टाम्प जब बैनामा कराने, रजिस्ट्री कराने जाते हैं तो इतना भारी भरकम स्टाम्प उसका होता है कि आप चाहकर भी उसका बैनामा नहीं करा पाते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप कैसे कम रुपयों में अपनी किसी भी प्रॉपर्टी का अपने सगे संबंधी के नाम जब बैनामा आप कराना कराने जा रहे हैं तो वो रुपये कम से कम आपके कैसे लगें और पाँच हज़ार रुपये में या छः हज़ार रुपये में आपका कैसे अपने किसी खास रिश्तेदार के नाम अपनी प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र हो जाए, रजिस्ट्री हो जाए, बैनामा हो जाए, वो कौन सा कानून, कौन सा नियम, कौन सा अधिकार है जो आपको अपने सगे संबंधियों को अपना अपनी संपत्ति को ट्रांसफ़र करने के लिए मात्र छः हज़ार रुपये के स्टाम्प पर अधिकार देता है। आज इन बारे इस बारे में आज विस्तार से बातचीत होगी। तो सबसे पहले जो मेरे नए दर्शक हैं जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चाहे वो नए हों या पुराने हों, सारे व्यूवर्स से रिक्वेस्ट है कि चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लें आप, और जो नोटिफिकेशन वाली बेल है उसको ऑल पे सेलेक्ट कर लें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोस आपको तुरंत तत्काल रूप से आपको मुहैया हो सके, मिल सके। तो आइए ज़्यादा देर ना करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अभी हाल ही में सरकार ने एक घोषणा की, जिस घोषणा के तहत आपका रजिस्ट्री का जो खर्चा था वो सरकार ने बहुत कम कर दिया, मिनिमम कर दिया, या ये मान लीजिए कि बिल्कुल ख़त्म ही कर दिया। क्योंकि अभी तक जो रूल, जो रेगुलेशंस थे, जो नियम थे, अपनी आप किसी प्रॉपर्टी को आप अपने किसी अपने बच्चे के नाम करने जा रहे हैं, अपने आ, अपनी पत्नी के नाम करने जा रहे हैं, या महिलाएं अपने पति के नाम करने जा रही हैं, या लोग जो भी लोग हैं वो अपने माता या पिता के किसी के नाम ट्रांसफ़र करने जा रहे हैं, या अपना कोई आपकी बेटी या दामाद हैं उनके नाम अपना करने जा रहे हैं, तो आपके जो नज़दीकी जो आपके रिश्ते हैं उनमें आप अपना ट्रांसफ़र करने जा रहे हैं अपनी प्रॉपर्टी का। तो अभी तक ये होता था कि आप रजिस्ट्री करने जा रहे हैं तो आपकी जो जो आपकी प्रॉपर्टी है उसकी कीमत मान लीजिए पचास लाख रुपए है, तो तकरीबन साढ़े चार लाख रुपए का उस पर आपको स्टाम्प शुल्क अदा करना पड़ता है, जो अभी रूल है। इतना तो आपको करना ही करना है। तो अभी जो है इसको कैसे कम किया जाए, सरकार का वो कौन सा आदेश आया है और वो कौन से रूल्स हैं जिनके जिनको अपना करके अपनी प्रॉपर्टी का आप रजिस्ट्री एग्रीमेंट या ट्रांसफ़र जो है वो या गिफ्ट जो है अपनी प्रॉपर्टी का आप कर सकते हैं कम से कम रुपए में। तो मैं आपको बता दूं अभी कुछ समय पहले ही सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है। उस नोटिफिकेशन में सरकार ने यह स्पष्ट किया है कि आप अपने किसी करीबी रिश्तेदार जो आपके ब्लड रिलेशन में हो या आपके बहुत नज़दीकी रिश्तेदार, जो रिश्तेदारियां मैं बता चुका हूं कि माता पिता ने अपने बेटी या बेटे के नाम या दामाद के नाम, या कोई पत्नी ने पति के नाम या पति ने पत्नी के नाम, या बेटे ने अपने माता पिता के नाम कोई प्रॉपर्टी अगर वो ट्रांसफ़र करना चाह रहे हैं, रजिस्ट्री करना चाह रहे हैं, एग्रीमेंट करना चाह रहे हैं, तो उसको वो गिफ्ट कर सकते हैं। गिफ्ट में अभी तक क्या होता था कि गिफ्ट में स्टाम्प पूरा लगता था, लेकिन सरकार के जो नोटिफिकेशन जो ये आया है, इस नोटिफिकेशन के बाद उस स्टाम्प शुल्क को केवल पाँच हज़ार रुपया कर दिया गया है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, केवल पाँच हज़ार रुपये में संबंधित अपने रिश्तेदार को अपनी प्रॉपर्टी, अपनी संपत्ति, जो भी आपके पास संपत्ति है, अचल संपत्ति जिसको बोलते हैं, तो उस प्रॉपर्टी को, उस संपत्ति को केवल पाँच हज़ार रुपये के स्टाम्प शुल्क पर अपने किसी भी सगे संबंधी के नाम आप गिफ्ट कर सकते हैं और उस पर केवल एक हज़ार रुपये का प्रोसेसिंग फ़ीस लगेगा, यानी कि कुल छः हज़ार रुपये में, जी हाँ, केवल छः हज़ार रुपये में अपनी उस प्रॉपर्टी को अपने सगे संबंधी किसी के नाम आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो सरकार का ये कदम बहुत ही स्वागत के योग्य है, इसका स्वागत होना चाहिए। और इन सबसे मैं बता दूं आपको, अगर एक अकेले उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश को एक साल में लगभग 200 करोड़ रुपए का नुकसान स्टाम्प शुल्क के रूप में इससे होने वाला है। लेकिन सरकार की जो महत्वाकांक्षी योजना है वो ये है कि जो संपत्ति कोई है, अगर वो उसके ब्लड रिलेशन में पैसे की कमी की वजह से, तंगी की वजह से ट्रांसफ़र नहीं हो पा रही है और तमाम भूमाफिया जो हैं उस पर नज़र गड़ाए बैठे रहते हैं, और ऐसे में जो संबंधित जो लाभार्थी है, जो उसका बिल्कुल ब्लड रिलेशन है, उसको जो लाभ मिलना है उसको लाभ ना मिल करके ऐरे गहरे या माफिया लोग उसका लाभ ले जाते हैं केवल उस व्यक्ति की आर्थिक स्थिति की वजह से। तो सरकार की ये महत्वाकांक्षी योजना है कि जो गरीब लोग हैं, जो अपनी प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन एग्रीमेंट नहीं करा पा रहे थे, रजिस्ट्री नहीं करा पा रहे थे, बैनामा नहीं करा पा रहे थे, वो अब गिफ्ट के माध्यम से केवल छः हज़ार रुपये में अपने सगे संबंधी को अपनी प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र कर सकेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। आज का वीडियो केवल आपको ये बेसिक जानकारी, बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो बताने के लिए था। बने रहिए Chaudhari Legal Associate पर। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।